नमस्कार दोस्तों, पाकिस्तान की मशहूर अदाकारा sehar shinwari ने ट्वीट करते हुए दिल्ली पुलिस का नंबर मांगा है। आखिर इस मोहतरमा को दिल्ली पुलिस की क्या जरूरत पड़ गई? क्या पाकिस्तान में पुलिस नहीं बची है क्या? खैर वो छोड़ो, आखिर नंबर मांगा क्यों? तो दोस्तों, sehar shinwari का कहना है कि वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और इंटेलिजेंस एजेंसी रॉ के खिलाफ शिकायत दर्ज कराना चाहती हैं। लेकिन क्यों? क्योंकि दोस्तों, इस मोहतरमा का कहना है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और इंटेलिजेंस एजेंसी रॉ मिलकर के पाकिस्तान में अराजकता और आतंकवाद फैला रही हैं। इसके अलावा इसका यह भी कहना है कि अगर भारतीय अदालतें स्वतंत्र हैं तो मुझे यकीन है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया मुझे न्याय प्रदान करेगा। अब दोस्तों, इस ट्वीट का जवाब देते हुए दिल्ली पुलिस ने भी इस मोहतरमा के मजे ले लिए। तो दिल्ली पुलिस ने ट्वीट करते हुए लिखा है कि हमें डर है कि पाकिस्तान हमारे अधिकार क्षेत्र में नहीं है, लेकिन हम जानना चाहेंगे कि जब पाकिस्तान में इंटरनेट बंद है तो आप ये ट्वीट कैसे कर रही हैं। तो दोस्तों, ये तो रही इस मोहतरमा की बात। अब सवाल उठता है कि आखिर पाकिस्तान में चल क्या रहा है। दरअसल दोस्तों, फिलहाल पाकिस्तान में गृह युद्ध की हालात पैदा हो गई है। लाखों की तादाद में पीटीआई समर्थकों ने आर्मी के हेडक्वार्टर से लेकर एयरबेस तक को निशाना बना लिया है और हत्या, लूटपाट, आगजनी जैसी घटनाएं देखी जा रही हैं। और दोस्तों, यह सब तब हुआ जब पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री Imran Khan को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर से गिरफ्तार कर लिया जाता है। अब आपके दिमाग में सवाल उठ रहा होगा कि आखिर Imran Khan को क्यों गिरफ्तार किया गया। तो दोस्तों देखिए, Imran Khan पर फिलहाल 140 से अधिक मामले दर्ज हैं। इनमें हत्या, आतंकवाद, भ्रष्टाचार, ईशनिंदा, हिंसा जैसे मामले शामिल हैं। और अभी जो फिलहाल Imran Khan को गिरफ्तार किया गया है वो एक भ्रष्टाचार के आरोप में ही गिरफ्तार किया गया है। उसके बाद पाकिस्तान में धारा 144 लागू कर दी गई, दंगे भड़क गए और गृह युद्ध की स्थिति पैदा हो गई। दरअसल दोस्तों, Imran Khan पर आरोप है कि उन्होंने अपनी पत्नी बुशरा बीबी के साथ मिलकर 50 अरब पाकिस्तानी रुपयों को लीगल बनाने के लिए एक रियल एस्टेट कंपनी से रिश्वत ली थी। और दोस्तों, ये करप्शन तब हुआ था जब Imran Khan प्रधानमंत्री थे। और दोस्तों, बताया जाता है कि इस करप्शन की वजह से पाकिस्तान को 19 करोड़ पाउंड का नुकसान हुआ था। ऐसे में अब सवाल उठता है कि इस हालात से निपटने के लिए पाकिस्तान के पास क्या विकल्प हैं। तो कहा जा रहा है दोस्तों कि अगले 48 से 72 घंटे पाकिस्तान के लिए बेहद अहम होने वाले हैं और सेना के पास मार्शल लॉ से लेकर पीटीआई पर बैन लगाने जैसे विकल्प मौजूद हैं। अब देखना होगा कि पाकिस्तान में तख्तापलट होता है या नहीं। अगर ऐसा होता है तो यह कोई आश्चर्य की बात नहीं होगी, क्योंकि इससे पहले भी पाकिस्तान में कई बार तख्तापलट हो चुका है। तो दोस्तों, ये जानकारी कैसी लगी आपको नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा और हाँ, जाते जाते वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, जय हिंद।